सन 1883 में भारत में पहली रेल काड़ी चली थी जो मुंबई से थाने के बीच चली लेकिए फिर उसके बार धिरेदरी क्या हुआ पूरे भारत में रेल का जाल बीचने लगा मतलब अलग नए नए इलाकों में रेल लाइन बीच रही थी ऐसे ही प्रेकरिया ततकाईन पाकिस्त च्छेतर में भी चल रहा था तो उसी जगह क्या हुआ था कि खुदाई रेल बिचाने काम चला था तो इट घड़ गड़ था तो लोगों ने देखा आसपास में जो उहां पर काम करें थे आसपास में कि कुछ जगह पे इटों का टीला लगा हुआ है तो गय वहां पे वहा उस पे सोध किया तो पता चला कि यह कोई पुरानी सब्वेता है और बाद में जब उस पे और जादा रिसर्च होगर हुआ तो एक पूरी की मतलब एक विक्सर सब्वेता थी और चुकि उसे हडपा नामक जगह सबसे पहले खो जा गया था उसले उसका नाम हडपा सब्वे सब्वेता की खोज हुए थी यह भारत यह महादविप की कांस योगिन सब्वेता थी ठीक है और साथ साथ इसको आध्य एहतिहाशिक युक्का भी माना जाता है क्योंकि इस काल में जो लिपी पाई गई है उसे अब तक पढ़ा नहीं गया है ठीक है और यह सब्वेता काफ कि नगर पर योजना वाल जो है वह बहुत सुन्दर मत उसमें क्या है सड़कें जो है वह नाली की विवस्ता बहुत सुन्दर है कुछ जगहों पर बंदरगा भी पाए गया है जैसे लोथल जो गुजरात में तातकालिन है भी हमारे देश में फिर यह सब्वेता सुरवात म पर अब इसे डायमंड सेप में माना जाता है ठीक है इसका विस्तार काफी था कह सकते हैं अभी तातकालिन पश्रिम में मलुचिस्तान तक था सुद्ध का गेंडा गोर करकिस्तर से कुछ नानो उस जगह था फिर उत्तर में दायमावाद तक था उत्तर में एक्जेक्त चनल में महाराश्ठ्ट की आसपास की छेत्रओं टक उसका फैलाव था और फिर उत्तरप में ये उत्तरप्रदिश नलाका है उसे मेरत new Sindow उसी के आसपास के छेत्रों तक उससका फैलाव ठीक है, तो आज के लिए फिलाल इतना ही, वैसे एक चीज और कहना चाहूंगा, कि उस समय के अलग दो प्रमुक बड़े बड़े नगर थे, मोहन जोदरो और फिर हरपा, तो मोहन जोदरो को मिरतकों का टिला के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, यहाँ पे ही सबसे बड़े अन्नागार और अश्नानागार पाए गये हैं, ठीक है, अन्नागार अन्ने रखने के गोदाम होते हैं, समाना जाता था, और अश्नानागार एक बहुत बड़ा तालाव जैसा था, जिसमें की लोग नहाते थे, ठीक है, इस काल में प्रकृति पूजा का भी देखा जाता है कि लोग प्रक्रदिपूजा करते थे साथ एक मुहर पाया गया जिसपे कि एक मुर्ति है जिसे लोग पशुपति की मुर्ति मानते हैं इससे लोग कुछ लोग से सिभ भगवान से बीजोडते हैं और उस समय खेती का भी प्रमान मिलता है जैसे बहुत सारे छेत्रे हैं कुछ यगा पे हलका भी प्रमान मिलता है कि और साथे साथ उसमें लोग दफना आए जाते थे ये प्रमान जो है दो तीन कबर मिले हैं उससे पता चलता है ठीक है